जय हिंद फ्रेंड्स। क्लास सिक्स की मैथमेटिक्स की सीरीज हमारी चल रही थी और उसमें हमारा जो चैप्टर चल रहा था वो फिफ्थ चैप्टर चल रहा था। उसमें हमने ये देख लिया था कि राइट एंगल ट्रायंगल किसे कहते हैं, राइट एंगल किसे कहते हैं और सिंपल एंगल किसे कहते हैं या स्ट्रेट एंगल, और Hindi में समकोण या सरल कोण। फिर हमने देख लिया था कि घड़ी में कैसे कैसे ये राइट एंगल और स्ट्रेट एंगल बनते हैं। ठीक, एंगल की डेफिनेशन भी हमने देख ली थी। कंप्लीट एंगल क्या होता है? तीन सौ साठ डिग्री का जब घड़ी की सुई एक पूरा चक्कर लगा ले तो कंप्लीट एंगल बनता है, उसको Hindi में बोलते हैं संपूर्ण कोण। ठीक, तो आज हम उससे आगे बढ़ते हैं और हमने ये देख लिया था कि नब्बे डिग्री के एंगल को राइट एंगल कहते हैं, समकोण कहते हैं, और एक सौ अस्सी डिग्री के एंगल को क्या कहते हैं? सरल कोण या स्ट्रेट एंगल। ठीक, तीन सौ साठ डिग्री के एंगल को क्या बोलते हैं? कंप्लीट एंगल, जिसको बोलते हैं संपूर्ण कोण। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है तीन तरह के एंगल हमें पढ़ना है। एक है एक्यूट एंगल, इसको Hindi में बोलते हैं न्यून कोण। ऐसा एंगल, ऐसा कोण जिसका मान नब्बे डिग्री से कम हो, जीरो से नब्बे डिग्री के कोण को न्यून कोण बोलते हैं। The angle which is between zero degree to ninety degree, जो कोण, जो एंगल जीरो डिग्री से बड़ा हो और नाइन्टी डिग्री से छोटा हो, ऐसे एंगल को क्या बोलते हैं? एक्यूट एंगल। ठीक, जैसे ten degree, twenty degree, sixty degree, seventy degree, eighty degree, अगर वो नाइन्टी हो गया तो राइट एंगल बोला जाएगा, लेकिन अगर नाइन्टी से कम है और जीरो से बड़ा, that is called acute angle. ठीक, बात समझ में आ गई? ठीक, next obtuse angle, O B T U S E, obtuse angle, और इसको Hindi में बोलते हैं अधिक कोण।
ऐसा कोण जिसका मान नब्बे से ज़्यादा है और एक सौ अस्सी डिग्री से कम है, यह है डिग्री। ठीक, इसको बोलते हैं डिग्री, अंश, Hindi में बोलते हैं अंश। तो नब्बे अंश से एक सौ अस्सी अंश के बीच के कोण को क्या बोलते हैं? अधिक कोण। ठीक, the angle whose value is more than ninety degree and less than one eighty degree is known as obtuse angle। एक ऐसा एंगल, एक ऐसा कोण जिसका मान नब्बे डिग्री से अधिक हो और एक सौ अस्सी डिग्री से कम हो। ठीक, अब नब्बे से अधिक कितना हो जाएगा? सौ हो जाएगा, एक सौ दस हो जाएगा, एक सौ पाँच, एक सौ बीस, एक सौ पचास, जितना भी मर्जी हो ले लीजिए। ठीक, अब अगर मैं इसका शेप देखूं, जरा शेप देख लेते हैं। इधर देखिए, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। ठीक, अब इधर देखिए, ये है जीरो यहाँ पर और ये है नाइन्टी। इसके बीच में सपोज आपने यहाँ पर किया तो ये है सिक्सटी डिग्री, ये तो एंगल क्या हो गया? सिक्सटी डिग्री। ये लिखा है सिक्सटी डिग्री, ये सिक्सटी डिग्री है। अब अगर थर्टी डिग्री करना हो तो इसको यहाँ पर ले आइए, थर्टी पर, थर्टी डिग्री पर आ गया, ये है थर्टी डिग्री, ये सिक्सटी डिग्री था। ये सब क्या है? Acute angle. लेकिन अगर नब्बे से आगे गया तो इसको उठा करके इधर ले आइए, नब्बे से आगे, ये एक सौ बीस है, ये एक सौ बीस डिग्री। तो एक सौ बीस डिग्री देख रहे हैं कैसे है ये इतना, तो मतलब ये है नाइन्टी, इससे छोटा एंगल ऐसे होगा ऐसे, लेकिन अगर इससे बड़ा हो गया तो एंगल ये है नाइन्टी ऐसे होगा, ये है ऑब्ट्यूज एंगल। ठीक, तो नब्बे से बड़े वाले एंगल ऐसे होंगे। ठीक, अब दो एंगल तो हमने पढ़ लिए, एक है एक्यूट एंगल, दूसरा है ऑब्ट्यूज एंगल। अब तीसरा एंगल हमें पढ़ना है, वो क्या है? Reflex angle.
प्रतिवर्ती कोण Hindi में बोलेंगे इसको। रिफ्लेक्स एंगल वो होता है जो एक सौ अस्सी डिग्री से ज़्यादा हो और तीन सौ साठ डिग्री से कम हो। एक सौ अस्सी से तीन सौ साठ के बीच में जिसका मान हो, जिसकी वैल्यू एक सौ अस्सी डिग्री से ज़्यादा हो और तीन सौ साठ डिग्री से कम हो, उस एंगल को क्या बोलते हैं? Reflex angle. ठीक, रिफ्लेक्स एंगल हर जगह आपको देखने को मिल जाएंगे। जैसे जैसे आप कमरे की दीवार देखेंगे, कमरे का कोना देखिए, ये किसका एंगल बन रहा है? नब्बे डिग्री। आप ये घर है, इसके ऊपर एक छत ऐसे पड़ी है ऐसे, तो ये एंगल क्या है? नब्बे से कम या नब्बे, न्यून कोण। इधर देखिए ऐसे छत पड़ी होती है, ये दोबारा बता दे रहे हैं। आप कॉपी को मोड़िए, जब आप कॉपी मोड़ेंगे, ये है कॉपी का पेज, ठीक। जब आप इसको पलट करके कुछ ऐसा रखिए ऐसा, तो ये बीच में क्या बना? Acute angle. लेकिन नीचे की तरफ ये जो हाथ का नीचे वाला है पार्ट, वो क्या बनाएगा? Obtuse angle. मकान की छत देखिए, ऐसा कुछ घर बना है, ठीक, ये छत है। तो यहाँ पर देखिए ये वाला और ये वाला, ये क्या बना रहे हैं? ये तो बना रहे हैं रिफ्लेक्स एंगल। क्यों? क्योंकि ये वाला जो एंगल है ये एक सौ अस्सी से क्या है? बड़ा। ये वाला एंगल, ये एक साइड से दूसरे साइड में, ये ये एक सौ अस्सी से क्या है? बड़ा है। तो ये क्या बनाएगा? Reflex angle. ठीक, ये देखिए ये बीच वाली लाइन है और बीच वाले बीच वाली लाइन से, ये लाइन से ये जो है ये क्या बना रहा है? Acute angle. हो सकता है थर्टी हो सकता है सिक्सटी हो सकता है नाइन्टी हो, ठीक। लेकिन ये जो बन रहा है ये क्या है? रिफ्लेक्स एंगल, क्योंकि ये एक सौ अस्सी से ज़्यादा है। इन एंगल की डिफिनीशन जरूर याद रखिएगा, क्योंकि इनके डिफिनीशन पूछी जाती है और ये आपके आगे के क्लासेज के लिए काम आएगा। ठीक, चलिए अब सीधे चलते हैं अपने एक्सरसाइज पर।
और पहले देख लेते हैं। हाँ, सीढ़ी देखिए, ये सीढ़ी लगाए हैं, ये क्या है? Acute angle. ये क्या है? एक्यूट एंगल, नाइन्टी से कम है। ये क्या, ये एंगल क्या है? ये वाला एंगल, ये क्या है? नाइन्टी डिग्री। तो ये वाला है राइट एंगल और ये दोनों क्या है? Acute angle. ठीक, चलिए यहाँ पर देखिए, जब पाँच बज रहे होंगे तो देखिए ये एंगल, ये वाला एंगल, ये एक सौ अस्सी से छोटा है। क्यों? क्योंकि एक सौ अस्सी होता तब जब एक स्ट्रेट लाइन बनती, ये ये एक सौ अस्सी से छोटा है, ये एक सौ अस्सी है और ये वाला एंगल एक सौ अस्सी से छोटा है। लेकिन अगर मैं ये वाला एंगल देखूं, ये, तो ये एंगल एक सौ अस्सी से बड़ा है और एक सौ अस्सी से बड़ा वाला एंगल क्या होता है? Reflex angle. तो ये तो हो जाएगा रिफ्लेक्स और ये वाला कौन सा हो जाएगा? ऑब्ट्यूज। यहाँ पर देखिए इन दोनों के बीच में क्या बन रहा है? एक्यूट एंगल, नाइन्टी से छोटा, लेकिन ये वाला एंगल क्या है? रिफ्लेक्स एंगल, क्योंकि एक सौ अस्सी से बड़ा। ठीक, बात समझ में आ गई। चलिए यहाँ पर देखिए, ये जो है ऐसे मुड़ा हुआ है तो बीच में क्या बन रहा है? एक्यूट एंगल, लेकिन ऐसे वाला ऊपर वाला क्या बना रहा है? Obtuse angle. ठीक, यही सब इसकी डिफिनीशन है। Exercise five point three, match the following. अगर डिफिनीशन पता है तो मैच कर लेंगे, अगर डिफिनीशन नहीं पता है तो मैच नहीं कर पाएंगे। तो देख लेते हैं डिफिनीशन क्या कहती है। डिफिनीशन क्या कह रही है? स्ट्रेट एंगल, स्ट्रेट एंगल वो होता है जिसका मान एक सौ अस्सी डिग्री हो। तो यहाँ पर कौन सा है? एक सौ अस्सी डिग्री, हाफ रिवोल्यूशन, तो फर्स्ट का C. Right angle, right angle क्या होता है? जिसका वैल्यू नब्बे डिग्री हो। नब्बे डिग्री को क्या बोलते हैं? तीन सौ साठ का वन फोर्थ, तो one fourth of revolution. Acute angle जो जीरो से नब्बे के बीच में हो, तो क्या लिखा है? Less than one fourth of revolution. One fourth अगर हो गया तो नाइन्टी हो गया, तो वन फोर्थ से कम है तो इसका मतलब acute. Obtuse more than half revolution, नहीं, ऑब्ट्यूज क्या है?
बिटवीन वन फोर से वन हाफ, इसका मतलब क्या हुआ कि नब्बे से एक सौ अस्सी के बीच में, तो हो गया ऑब्ट्यूज। रिफ्लेक्स एंगल क्या होता है? जो एक सौ अस्सी से बड़ा हो, एक सौ अस्सी का मतलब हाफ रिवोल्यूशन, तो रिफ्लेक्स एंगल क्या हो जाएगा? मोर देन हाफ रिवोल्यूशन। ठीक, वन कंप्लीट रिवोल्यूशन का कोई भी आइटम मैच नहीं करेगा। अगर यहाँ पर हो जाए क्या कंप्लीट एंगल, तो उसकी डिफिनीशन ये हो जाएगी एफ वाली। ठीक, ये तभी आप कर पाएंगे जब आपको डिफिनीशन पता हो, और डिफिनीशन अच्छे से याद कर लीजिएगा, इसका और कोई तरीका नहीं है। ठीक, कोई किसी भी शॉर्टकट के चक्कर मत पड़िएगा। अगर डिफिनीशन ठीक वैसे ही क्लियर रखिएगा कॉन्सेप्ट जैसे पापा का नाम, ठीक, कोई कंफ्यूजन नहीं। चलिए next question number two. Question number two क्या कह रहा है? ये एक्सरसाइज तो बहुत छोटी थी। क्वेश्चन नंबर टू क्या कह रहा है? Classify each one of the following angles, right, straight, acute, obtuse और रिफ्लेक्स। ये वाला एंगल देखने से ही लग रहा क्या? एक्यूट, नाइन्टी से छोटा है। ये देखिए, अगर नाइन्टी होता तो ऐसे होता, लेकिन ये नाइन्टी से ज़्यादा है, तो ये कौन सा एंगल है? ऑब्ट्यूज। ये कौन सा एंगल है? नाइन्टी डिग्री। ठीक, जब एक दूसरे के परपेंडिकुलर हो जाएं, कमरे की सारी दीवारें का आप कोना देखिएगा तो कोना क्या बताएगा? नाइन्टी डिग्री एंगल को, राइट एंगल को। तो ये क्या है? Right angle. ये वाला देखिए, ये एक सौ अस्सी से बड़ा है। ठीक, एक सौ अस्सी से बड़ा क्यों है? क्योंकि एक सौ अस्सी वो होता अगर ये स्ट्रेट लाइन होती, स्ट्रेट लाइन से बड़ा है क्योंकि इधर भी इतना गया है और इधर भी इतना आगे गया है, तो ये क्या हो जाएगा? रिफ्लेक्स। ये देखिए, यहाँ पर आप देख रहा होगा कि ये सीधी लाइन है, और सीधी लाइन जब भी होती है वो कौन सा एंगल होता है? Straight angle. ठीक, यहाँ पर देखिए, ये देखने से ही लग रहा क्या कि एक्यूट एंगल है। अगर ये राइट एंगल होता तो राइट एंगल ये बनता, ये टोटल, लेकिन ये टोटल नहीं बन रहा, उससे छोटा बन रहा। यहाँ भी ये टोटल ये बनता अगर राइट एंगल होता, तो ये क्या है? नाइन्टी से कम, तो इसका मतलब ये क्या है? Acute angle. ठीक, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग एंगल को कैसे मेजर करते हैं प्रोट्रैक्टर से, जिसको आप चांदा कहते हैं Hindi में, चांद के आकार का होता है, जो अभी शेप आपको दिखाए थे, तो उससे हम मेजर करके देखेंगे कि एंगल कैसे मेजर करते हैं। तब तक के लिए खूब अच्छे से पढ़ाई कीजिए, मेहनत कीजिए। धन्यवाद। डिफिनीशन जरूर ध्यान में रखिएगा।